हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको उत्तर प्रदेश पीसीएस के बारे में बताऊंगा कि किस तरह प्री की तैयारी करें और कौन-कौन सी बुक्स करें जिससे कि आपको आसानी से सफलता मिल सके। और क्या खबर है तो उत्तर प्रदेश पीसीएस के अट्ठारह हज़ार से अधिक आवेदनों में गलती। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखें। तो पीसीएस 2020 के आवेदन की प्रक्रिया 4 जून को पूरी हो चुकी है। कुल पाँच लाख पंचानवे हज़ार छः सौ छियानवे अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं और इनमें से अठारह हज़ार से अधिक अभ्यर्थियों के आवेदन में हस्ताक्षर एवं फोटो संबंधी त्रुटि पाई गई है। पहली बार पीसीएस परीक्षा के आवेदन में इतने बड़े पैमाने पर गड़बड़ी मिली है। हालांकि अभ्यर्थियों को गड़बड़ी का सुधारने का मौका दिया गया है। पीसीएस 2020 के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 21 अप्रैल से शुरू हुई थी। आवेदन की अंतिम तिथि 21 मई थी, जिसे बाद में 4 जून तक बढ़ा दिया गया था। इस दौरान पाँच लाख पंचानवे हज़ार छः सौ छियानवे अभ्यर्थियों ने आवेदन किए और अठारह हज़ार दो सौ तिरपन अभ्यर्थियों ने आवेदन फॉर्म में त्रुटि पाई। तो मतलब साफ है कि कितने लोग लगभग डाले तो छः लाख परीक्षार्थी लगभग है जो कि परीक्षा में फॉर्म भरे हैं। ऐसे अभ्यर्थियों को 12 जून तक त्रुटि सुधार का मौका दिया गया है। हालांकि पीसीएस आवेदन में इतने व्यापक पैमाने पर गड़बड़ी पहली बार मिली है और सभी अभ्यर्थियों को अभ्यर्थियों के हस्ताक्षर एवं फोटो को लेकर हुई है। परीक्षाओं के दौरान हस्ताक्षर व फोटो में गड़बड़ी कारण ही फर्जी अभ्यर्थियों की शामिल होने की आशंका अधिक होती है। तमाम मामले सामने आए जब इन्हीं गड़बड़ियों के आड़ में वास्तविक अभ्यर्थी की जगह कोई दूसरा व्यक्ति परीक्षा देते पकड़ा गया है। आवेदन में जो त्रुटियां सामने आई है उनके अनुसार किसी की फ़ोटो है लेकिन उस पर हस्ताक्षर स्पष्ट नहीं है, या हस्ताक्षर पूरी तरह से गायब है, किसी की फ़ोटो सही नहीं है, किसी ने बिना हस्ताक्षर के फ़ोटो अपलोड की है। सचिव जगदीश का कहना है कि आवेदनों की गहनता से जांच की गई है जिसमें से ये त्रुटियां सामने आई है। अभ्यर्थियों को सुधार का मौका दिया गया है। वे 12 जून तक सही फोटो एवं हस्ताक्षर आयोग की वेबसाइट पर दोबारा अपलोड कर दें। तो आ, कहीं आपका तो नहीं है, इसीलिए जो कि आप एक बार फिर से फॉर्म को चेक कर लें जो आपने प्रिंट निकाला है। अगर नहीं निकाला है तो प्रिंट देख लें। अगर आपका कई लोग क्या किए हैं कि सिर्फ फ़ोटो डाले, फ़ोटो हस्ताक्षर एक साथ आनी चाहिए, तो इसको आप लोग देख लें और तब संतुष्ट हो लें कि ये फॉर्म सही भरा हुआ है या नहीं।
अब जानते हैं कि UPPSC Pre का सिलेबस क्या है, इसके लिए Book List कौन सी है, तो इसको देखें। सबसे पहले है UPPCS Pre का जो दो पेपर होते हैं, पेपर वन क्या होता है, जनरल स्टडीज वन, डेढ़ सौ क्वेश्चन रहते हैं, दो सौ मार्क्स के रहेंगे, दो घंटा समय रहेंगे। पेपर टू क्या रहेगा, general study two C SAT qualifying nature का रहेगा, सौ क्वेश्चन रहेंगे, दो सौ मार्क, दो घंटे का, मतलब ये सिर्फ आपको क्वालिफाई करना है, इसमें मेरिट नहीं जुटेगी। प्रीलिम्स का पेपर टू क्या होगा, एक क्वालिफाइंग पेपर जिसमें न्यूनतम कितना तैंतीस प्रतिशत अंक लाना है। उम्मीदवारों को प्रीलिम्स परीक्षा के दोनों प्रश्न पत्रों में उपस्थित होना अनिवार्य है। ऐसा नहीं है कि आप सेकंड पेपर में कोई उपस्थित ही ना हो, उपस्थित होना जरूरी है। उम्मीदवारों की योग्यता प्रीलिम्स की परीक्षा के पेपर वन में प्राप्त अंकों के आधार पर निर्धारित की जाएगी। और क्या है UPPCS प्रीलिम्स, ये तो बताया है कि दोनों डेढ़ सौ नंबर के हैं। पेपर वन में क्या रहेगा, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय महत्व की वर्तमान घटनाएँ, मतलब करंट अफेयर्स, भारतीय इतिहास और राष्ट्रीय आंदोलन, भारत का भूगोल और विश्व का भूगोल, भारतीय राजनीति और शासन, सामाजिक और आर्थिक विकास, पर्यावरणीय परिस्थिति की सामान्य मुद्दे, सामान्य विज्ञान। प्रीलिम्स टू में क्या रहेगा, पेपर टू में तो कंप्रिहेंशन रहेगा, इंटरपर्सनल स्किल्स रहेगा, analytical ability and logical reasoning रहेगा, problem solving and decision making रहेगा, मेंटल एबिलिटी रहेगा, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स रहेगा, जनरल हिंदी रहेगा और जनरल इंग्लिश रहेगा। तो अब बुक्स के बारे में ध्यानपूर्वक सुने और बुक्स का फोटो भी आप देख सकते हैं। UPPSC पुस्तकों की सूची भारतीय इतिहास और राष्ट्रीय आंदोलन के लिए। भारतीय इतिहास और राष्ट्रीय आंदोलन में आशावादियों को स्वतंत्रता आंदोलन, राष्ट्रीयता के विकास और स्वतंत्रता की प्राप्ति के बारे में एक स्पष्ट दृष्टिकोण होने की उम्मीद है। भारतीय इतिहास के लिए भारत के इतिहास और काल के जानना आवश्यक है। नीचे दी गई किताबों को अवधारणाओं को समझने की में मदद करेगा। तो आप देख रहे हैं मध्यकालीन भारत का इतिहास के लिए सतीश चंद्र प्रकाशन ओरिएंट ब्लैक स्वान है, आप किताब भी देख सकते हैं। उसके बाद भारत के प्राचीन अतीत में R S Sharma Oxford University Press, इसको भी आप पढ़ सकते हैं। फिर भारत आज़ादी के बाद बिपिन चंद्र पेंगुइन इंडिया, आप पुस्तक देख सकते हैं इसको। उसके बाद आते हैं भूगोल के लिए, भारतीय भूगोल। भूगोल अध्ययन करने के लिए कठिन विषयों में से एक हो सकता है। भूगोल का अध्ययन करते समय उम्मीदवारों के पास हमेशा ऑक्सफोर्ड एटलस होना चाहिए, क्योंकि यह आपको बेहतर समझने में मदद करेगा। उम्मीदवारों को इस खंड का अध्ययन करने के लिए पर्याप्त समय देना होगा। तो क्या है पुस्तक में certificate physical and human geography, लेखक गोंग लेंग चो गोह चेंग लेओंग हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी कवर पेज आप देख सकते हैं। एक व्यापक अध्ययन महेश बर्नवाल कॉस्मोस प्रकाशन का, इसको भी आप पढ़ सकते हैं। ऑक्सफोर्ड स्कूल एटलस के लिए आप ऑक्सफोर्ड का पढ़ सकते हैं, ये आपको कवर पेज भी है। उसके बाद आते हैं पर्यावरण के लिए तो पर्यावरण और पारिस्थितिकी अनुभाग ज़्यादातर प्रकृति है। इसकी छोटी अवधारणाएँ जो ज़्यादातर U P P S C P C S परीक्षा में पूछे जाते हैं, इसलिए आपको इस अनुभाग में यथासंभव स्कोरिंग को ध्यान रखना चाहिए। अध्ययन सामग्री में पर्यावरण और पारिस्थितिकी अवधारणाओं को सभी प्रारंभिक और अग्रिम विषयों को शामिल किया। पर्यावरण अध्ययन संकट से लेकर राजगोपालन लेखक हैं, प्रकाशन ऑक्सफोर्ड का है। फिर है पर्यावरण और पारिस्थितिकी पर शंकर I S notes, ये भी आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद आते हैं भारतीय शासन और राजनीति। भारतीय शासन और राजनीति में पंचायती राज और सामुदायिक सामुदायिक विकास, भारत में आर्थिक नीति की व्यापक विशेषताओं और भारतीय संस्कृति के राज के कार्यहित राजनीतिक प्रणाली के आपके ज्ञान का परीक्षण करने के लिए प्रश्न पूछे जाएंगे। सुनिश्चित करें कि आपके पास भारत के संविधान की अच्छी पुस्तक, भारतीय राजनीति लक्ष्मीकांत इस ज़्यादातर लोग पढ़ते ही हैं। फिर भारत का संविधान कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया हो गया। उसके बाद भारत में शासन लक्ष्मीकांत, एम लक्ष्मीकांत। अब आते हैं सामाजिक और आर्थिक विकास के लिए। तो यूपीएससी पीसीएस परीक्षा के लिए समाज में सामाजिक और आर्थिक विकास को जानना महत्वपूर्ण है। इन पुस्तकों से आपको इस परीक्षा में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने में मदद मिलेगी। पुस्तक है भारतीय अर्थव्यवस्था रमेश सिंह, कवर पेज आप देख सकते हैं। फिर आर्थिक सर्वेक्षण है द वेटी द राप्टर उन्नीस उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस से लेकर दो हज़ार उन्नीस बीस। फिर उत्तर प्रदेश बुक के लिए सबसे नवीनतम संस्करण जो है UPPCS books for special and economic development, इसको भी आप पढ़ सकते हैं। उसके बाद है जो कि सामान्य विज्ञान के लिए है जो कि आप देख सकते हैं ल्यूसेंट पब्लिकेशन का है जनरल साइंस, उसको देख सकते हैं। UPPCS prelims अध्ययन सेट को आप देख सकते हैं आप बिलीफ प्रकाशन का। फिर मैकबुक सामान्य विज्ञान है जो कि अरिहंत प्रकाशन का है जो कि आप देख सकते हैं सामान्य ज्ञान के लिए, ये सामान्य विज्ञान के लिए। फिर यूपीएससी मुख्य परीक्षा किरण अध्ययन के लिए जनरल साइंस के लिए किरण प्रकाशन का, इसको भी आप देख सकते हैं। फिर है आपको करेंट अफेयर्स। उम्मीदवार रोजाना एक समाचार पत्र पढ़ सकते हैं, जब भी वे संभव हो समाचार चैनलों के विट्स के माध्यम से जा सकते हैं। उम्मीदवार को है जो कि विभिन्न समाचार पत्र है जो कि को डाउनलोड कर सकते हैं, टेक्स्ट बुक्स है जो कि करेंट अफेयर्स एप्लीकेशन आप कर सकते हैं। दैनिक समाचार पत्र पढ़ें, कुछ पत्र पत्रिकाओं जो है जो कि आप योजना, कुरुक्षेत्र, आर्थिक राजनीतिक सप्ताह के आदि इसको भी आप पढ़ सकते हैं। अंग्रेजी के लिए कौन है? कॉम्प्रिहेंशन, पारस्परिक कौशल और सामान्य ज्ञान अंग्रेजी दसवीं कक्षा। तो cognitive English resource book Renu Anand और गायत्री खन्ना ऑक्सफोर्ड का है ये। फिर है आपको सभी एक अंग्रेजी कोर में अरिहंत प्रकाशन का है जो कि मिलेगा। फिर 101 निबंध दिया प्रकाशन में आपको ये मेंस के लिए भी है, पूरा पी सी एस के लिए है।
फिर है गणित और समस्या, समान मानसिक क्षमता, विश्लेषणात्मक क्षमता, तार्किकता, दिक्कत दूर करना और निर्णय करना, प्राथमिक गणित एक स्तर के बीजगणित, सांख्यिकी, ज्यामिति और अंकगणित। General mental ability, logical reasoning and analytic ability के लिए सच्चिदानंद झा यूपीएससी पोर्टल है जो कि। उसके बाद प्रतियोगिता तर्क किरण प्रकाशन का दसवीं एनसीईआरटी का मैथ का भी आप बना सकते हैं। एमसीक्यू मैथ है जो कि बंशीधर साहू का भी आप बना सकते हैं। तो ये रहे आपको पूरे Book List है जो कि आप इसको पढ़ कर है जो कि काफ़ी फ़ायदा उठा सकते हैं। और जहाँ तक कट ऑफ की बात है तो कट ऑफ जो है आपको लगभग जो कि आपको 130 या अब तो निगेटिव मार्किंग हुए तो थोड़ा सा स्कोरिंग है जो कि कम हुआ है, 120 से 25 जाती है UPPSC Pre में। तो आप लोग जो कि इस इन बुकों का अध्ययन करके आप कर सकते हो। अगर आप दूसरे बुक पढ़ रहे हैं तो उसी करें, पूरी तरह चेंज ना करें। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। धन्यवाद।